जैशी कृष्ण दोस्तों, 22 वे सरा फैमिली में आपका स्वागत है दोस्तों सर्व पितर अमावस्या का बहुत अधिक महतु माना जाता है कहते हैं कि इस अमावस्या के दिन जो हमारे पितर होते हैं वो अपने लोग को वापस लोड़ जाते हैं इसलिए इस अमावस्या को देखिए मोक्ष ताइनी अमावस्या या पितर विसरजनी अमावस्या भी कहा जाता है इस दिन जो भी वेक्ति उनका शद्धा भाव से उनको नमन करता है उनको विदा करता है तो उनके पितर उनसे प्रसन होते हैं और उसके घर में खुशियों का थी मनुष्य की जनम कुडली में बने हुए पितर दोश और मातर दोश से मुक्ति दिलाने के लिए भी सबसे शेष्ट दिन माना जाता है दोस्तों इस दिन क्या जाने वाला एक ऐसा उपाय बता रहें जिसके करने से आपकी पितरों का आशिवाद अवश्य ही मिलेगा अगर कि जनम कुडली में मतलब पितर दोश है तो वह भी अवश्य ही समाप्त होगा दोस्तों इस समय पर यानि पितरों को विदा करते समय अगर आप जो भी इच्छा रखकर उपाय को कर रहे हैं तो यकीन मानिए आपकी वह इच्छा वश्य ही पूरी होगी दोस्तों उसकी जान कुछ किया हो या ना किया हो लेकिन अगर आप पितर अमावस्या के दिन अपने पितरों का मतलब पूजन करते हैं अपने पितरों के लिए इस वपाय को करते हैं तो यकीन मानिए आपकी कुडली के जितने भी पितर दोश है वो तो समाप्त होंगे ही और जिस भी मनो कामना क कि यह लिए, पूपाइ को करेंगे आई, और अवश्य ही पूरी होगी, यह पूर अवस्या के दिन कूरे पांच जगा में जो भी आप घर में बनाते जाए कुट्टे का कुट्टे को और कोवे का कोवे को और अगनी का मतलब अगनी पर निकाला जाए और पित्रों का पीपल के पीड के नीचे रखना चाहिए दोस्तों अगर आप इस प्रकार मतलब गाय कुट्टा कोवे को अगर नहीं खिला पा रहे तो आप इन पंच ग्रास के दिन अगर आप इस उपाय को करते हैं तो यकीन मानिएं आपके पितर बहुत ही शीगर प्रसंद होते हैं दोस्तों, शास्तरों में माननेता है कि पित्रामावस्या हैं, हमारे जो पित्र होते हैं, वो देखे जल का आचमन करके अपने लोग को जाते हैं, माना जाता है कि जो भी वैक्ती, मतल़ सायकाल के समय, जलाशे पर यानि कुवा, बावडी, तालाब अगर आपके घर के आसपाद जहां पर भी मतलब जलाशे है वहाँ पर अगर आप एक सरसो के तेल का दीपक दक्षिन दिशा की तरफ यानि साउत दिशा की तरफ उसका मूँ करके जलाते हैं तो हमारे पितर बहुत ही शीग्र प्रसन होते हैं कि उस समय पर वो विदा होते हैं और माना जाते हैं कि वो उस समय पर मतलब कुवा, तालाबों पर जल का आच्पन करते हैं यानि जल को ग्रहन करके वो अपने लोग को चले जाते हैं दोस्तों अगर आपके घर के आसपा जैसे जलाशे नहीं है कोई कुआ तालाब नहीं है तो आप अपने पित्रों के नाम से दीपक मतलब पीपल के पेड़ के नीचे भी जला सकते हैं पीपल के पेड़ के नीचे भी आपको देखे दक्षिर दिशा की तरफ उसका मूँ करके म अपने पित्रों का ध्यान करना चाहिए उनको नमन करना चाहिए उनसे प्रातना करनी चाहिए कि आप से जो भी भूल चुक हो गई है उनको शमा करें और आपके घर परिवार के सभी सदस्यों को अपना आश्रिवात परदान करें दोस्तों इस तरह से प्रातना अवश्य करें अगर आपके घर के आसपात देखिए जलाश है यानि कुवात अलाब है तो वहाँ पर भी और पीपल के पेड़ के नीचे भी है अगर आप दोनों ही जगा अपने पितरों के नाम से दीपक जलाते हैं दक्षिर की तरफ मुँ करके दीपक जलाते हैं तो यकीन मानिया आपके जो पितर हैं जाते जाते आपको आश्रवाद अवस्चे दे जाएंगे और आपकी जो इच्छा है वो शीक्र पूरी होगी दोस्तों पितरा अमावंच्या के दिन दिन देखिए चीटियों के लिए भी अगरव आप आप आंटा मतथी मिलाकर बुरा मिलाकर अगर आटा डा होते हैं लेकिन पित्र अमावस्या की दिन अगर शद्धा भाव से अगर आप एक भी उपाय कर लेते हैं तो आपको अपने पित्रों का आश्रिवाद अवश्य मिलेगा और निश्चित ही आपकी जो इच्छा है पुत्र धर नोक्री विवा वो अवश्य ही पूरी होगी दोस दोस्तों अगर आपको हमेरी जानकरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य करें आप सभी को जैशी कुछना